Test cricket में बल्लेबाजों के पास गेंद की कोई कमी नहीं होती और वो जब तक चाहे बल्लेबाजी कर सकते हैं। इसलिए कभी बल्लेबाज जल्दबाजी में रन बनाने की कोशिश नहीं करते, बल्कि धीरे धीरे बल्लेबाजी करते हुए पारी को आगे बढ़ाते हैं। चूँकि टेस्ट मैच में बल्लेबाज काफ़ी सोच समझकर बल्लेबाजी करते हैं, इसीलिए गेंदबाज अक्सर किफ़ायती साबित होते हैं। मगर कई बार ऐसा हुआ है कि बल्लेबाज काफ़ी तेज़ी के साथ बल्लेबाजी करना शुरू कर देते हैं और चौके छक्के की बरसात कर देते हैं और उस वक्त गेंदबाज काफ़ी महँगे साबित हो जाते हैं। तो आज के वीडियो में हम आपको ऐसे दो भारतीय गेंदबाजों के बारे में बताएँगे जिन्होंने टेस्ट मैच के एक ओवर में काफ़ी ज़्यादा रन देकर एक शर्मनाक रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया है। तो आपका ज़्यादा समय न लेते हुए शुरू करते हैं आज का video. Munaf Patel test cricket के एक ओवर में सबसे ज़्यादा रन देने वाले भारतीय गेंदबाजों की लिस्ट में मुनाफ पटेल का नाम दूसरे नंबर पर आता है। मुनाफ पटेल भारतीय टीम के एक ज़बरदस्त तेज गेंदबाज थे और उन्हें अक्सर तेज़ी के मामले में शोएब अख्तर से कंपेयर किया जाता था। वो साल 2011 में वर्ल्ड कप जीतने वाली भारतीय टीम का हिस्सा भी थे। उन्होंने कई अहम मैचों में भारतीय टीम के लिए शानदार गेंदबाजी का मुजाहरा करते हुए टीम को जीत दिलाई है। लेकिन टेस्ट मैच के एक ओवर में सबसे ज़्यादा रन खर्च करने के मामले में उनका स्थान दूसरे नंबर पर आता है। वेस्टइंडीज के खिलाफ साल 2006 में खेले गए एक टेस्ट मैच में उन्होंने 25 रन दिए थे। मुनाफ पटेल के उस ओवर में राम नरेश सरवन ने छह चौके लगा दिए थे। हरभजन सिंह। हरभजन सिंह का शुमार दुनिया के बेहतरीन ऑफ़ स्पिनर गेंदबाजों में किया जाता है। उन्होंने भारत के लिए एक मैच विनर की भूमिका निभाते हुए कई सारे कीर्तिमान स्थापित किए हैं। लेकिन Test Cricket में एक ओवर में सबसे ज़्यादा रन देने के मामले में वो भारतीय गेंदबाजों में पहले स्थान पर आते हैं। पाकिस्तान के खिलाफ साल 2005 में खेले गए एक टेस्ट मैच में हरभजन सिंह ने एक ओवर में 27 रन दे डाले थे। इस ओवर में पाकिस्तान की तरफ़ से शाहिद आफरीदी ने चार छक्के लगा दिए थे। लेकिन अगर दुनिया के अलग गेंदबाजों की बात की जाए तो इंग्लैंड के महान गेंदबाज जेम्स एंडरसन ने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ एक मैच में एक ओवर में 28 रन देकर इस मामले में हरभजन सिंह से भी आगे हैं। स्पिन गेंदबाजी के मामले में आपको कौन सा गेंदबाज सबसे ज़्यादा पसंद है, कमेंट करके ज़रूर बताइए।